बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, welcome back to my channel all about maths with Sehar. आज की video class 7 के लिए है, chapter 1 है sets एंड exercise 1 है। तो क्वेश्चन हम इसका 4 स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करें। अगर आप मेरी ऑनलाइन पेड क्लासेस लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने Instagram का लिंक ऐड कर दिया है, नहीं तो जो आपको नज़र आ रहा होगा, ठीक है, स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, आप जो है वहाँ पे मेरे अकाउंट पे जाकर मुझे डीएम कर सकते हैं, ठीक है। सारी डिटेल जो है वो मैं Instagram पे ही आपको दूंगी। तो क्वेश्चन हम 4 स्टार्ट करते हैं। If A is equal 2 4 6 8, अब ये जो है ना ये एक सेट की फॉर्म होती है। सेट में अब ये इवन नंबर्स हैं और बी की वैल्यू देखी तो बी में हमारे पास 1 3 5 7 जो कि ओड नंबर है, ठीक है। तो ये sets दिए हुए हैं ए और बी, और फाइंड हमने क्या करना है, ए यूनियन बी। अब यूनियन जो होता है वो अरेंजमेंट का नाम होता है, यानी कि यूनियन में हम दोनों वैल्यूज़ की, अ, जो है वो अरेंजमेंट करते हैं न्यूमेरिक फॉर्म को। तो हम क्या करते हैं, पहले क्वेश्चन को एज अ सोल्यूशन लिख लेते हैं, यानी कि जो sets दिए हुए हैं वो लिख लेते हैं। अब ए यूनियन बी फाइंड करना ना हमने, तो ए यूनियन बी साइड पे लिखेंगे। जब हमने ए यूनियन बी लिखा तो सबसे पहले ए आ रहा है, इसका मतलब हमने सबसे पहले ए का सेट लिखना है। अब कुछ बच्चे यहाँ पे ना मिस्टेक करते हैं, मैं आपको बताती हूँ कैसे लिख देते हैं। तो सबसे पहले ना हम ये चीज़ लिखते हैं जो करेक्ट है। ए यूनियन है तो सेंटर में यूनियन जो ऑपरेटर है वो हम लिखेंगे, फिर बी है तो बी का सारा सेट लिख देना है। कुछ बच्चे क्या करते हैं, ए यूनियन बी लिखा है इक्वल के बाद फिर यहाँ पे ए सेट के साथ ना ए भी लिख देते हैं, ठीक है। फिर यूनियन, यूनियन लिखते हैं, कोमा लगाते हैं और फिर बी भी जो है वो साथ में लिख देते हैं, यानी कि ए और बी को भी साथ में मर्ज कर देते हैं और लिख देते हैं। हालांकि ए और बी लिखा हुआ है साइड पे ए यूनियन बी, तो इस, इसलिए हमें ना अंदर लिखने की ज़रूरत नहीं होती। तो ए यूनियन बी यानी कि जो यूनियन होता है उसमें हमने न्यूमेरिक फॉर्म को जो भी नंबर्स दिए होते हैं उनको अरेंज करके लिखना होता है। तो स्टार्ट किससे होता है, अगर होल वैल्यूज़ हैं तो ज़ीरो से स्टार्ट होता है। अब देख लेते हैं यहाँ पे किससे स्टार्ट हो रहा है, 2 है तो यहाँ पे 1 है, तो कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, 1 से। जो छोटा होगा हम सबसे पहले वो लिखेंगे। और अगर इसमें भी आ गया यानी कि 1 इसमें भी है इसमें भी है, लिखेंगे हम एक दफ़ा। ये चीज़ आपने याद रखनी है कि यूनियन में हम अरेंज करके लिखते हैं और यूनिक लिखते हैं। तो 1, उसके बाद 2 आता है, 2, फिर 3, 4 देखें 4 है, यस 4 इस वाले में है, 5, 6, 7, 8। अब देखिए आगे 9 नहीं है कहीं भी, तो यहाँ तक स्टॉप हो जाएगा हमारा सेट और ए यूनियन बी का जो है वो एग्जैक्टली ये आंसर आ गया।
अच्छा जी, क्वेश्चन नंबर हमारे पास फाइव है, जिसमें लिखा हुआ है कि if A is equal three six nine, A हमारे पास ऐसा सेट है जिसमें कुछ एलिमेंट्स दिए हुए हैं, कुछ वैल्यूज दी हुई हैं, और बी में भी, बी हमारे पास सेट क्या है जिसमें कुछ भी एलिमेंट नहीं दिया हुआ, यानी कि एम्प्टी सेट है। ये इसमें कुछ ना कुछ एलिमेंट्स हैं, कुछ ना कुछ ऑब्जेक्ट्स हैं, लेकिन बी जो है वो एम्प्टी सेट है क्योंकि यहाँ पे आपको कुछ नज़र ही नहीं आ रहा, सिंपल खाली स्पेस है, तो इसका मतलब है बी क्या है, एक एम्प्टी सेट है। और फाइंड क्या करना हमने, ए यूनियन बी। तो हम सिंपल क्या करते हैं, पहले sets को लिख लेते हैं। हमने फाइंड करना है ए यूनियन बी, यानी कि दोनों में जो वैल्यूज होंगी उनको अरेंज करके लिखना है। अब यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा कि बी में तो कोई वैल्यू ही नहीं है, ठीक है। तो जब हम इनको अरेंज करेंगे, सबसे पहले तो लिख लेते हैं, जैसे कि हमने यहाँ पे लिखा था कि ए का सेट ए यूनियन बी है, तो सबसे पहले ए का सेट हमने यहाँ लिख देना है और साथ में ए नहीं लिखना, ए, ए का सेट जो है वो थ्री सिक्स और नाइन है। फिर यूनियन जो कि इसका ऑपरेटर है हमने वो लिख दिया। फिर बी है तो हम यहाँ पे बी का सेट भी लिख देंगे। तो बी हमारे पास एम्प्टी सेट है, इसको हम एज it is रहने देंगे। जब यूनियन की बात आती है तो अरेंजमेंट करनी है, जो भी दोनों वैल्यूज होंगी, दोनों सेट में एलिमेंट्स मौजूद होंगे, उनकी अरेंजमेंट करनी है। तो दूसरे में तो है ही नहीं है, तो बाकी जो पहले में बचा है उसी की हम अरेंजमेंट कर लेते हैं। थ्री सिक्स और नाइन पहले से ही अरेंजमेंट थी, इसका मतलब यही हमारे पास जो है वो इसका आंसर आ गया। We know that कि ये किसके इक्वल है, ये है थ्री सिक्स नाइन ए के इक्वल है। तो हम यहाँ पे ना लिख भी देते हैं कि ए यूनियन बी जो है वो ए के इक्वल है, ए सेट के इक्वल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, if R is equal one two three four five six and S zero three six nine and T जो है वो वन थ्री फाइव सेवन है। तीन सेट दिए हुए हैं और फाइंड हमने क्या करना है, यहाँ पे फर्स्ट पार्ट है, बाकी इसके दो और पार्ट हैं तो हम वो भी देख लेते हैं। तो सबसे पहले are and T यानी कि आर और टी का जो है वो इंटरसेक्शन फाइंड करना है। अब इंटरसेक्शन जो है वो बेसिकली क्या होता है कि दोनों साइड्स में जो चीज़ सेम होती है ना वो हम लिखते हैं। तो मैं क्या कर रही हूँ, आर इंटरसेक्शन टी फाइंड करना है, तो उसके लिए सिंपल मैं क्या लिखूंगी, आर का सेट इंटरसेक्शन टी का सेट और इसको सॉल्व कर लूँगी। तो आर हमारे पास क्या है, आप चाहें ना तो आप यहाँ पे इसको एक दफ़ा फिर से लिख ले सकते हैं, जैसे कि मैंने हर क्वेश्चन में लिखा है। अच्छा, ये जो क्वेश्चन नंबर फाइव है इसमें आ, ये वाला आंसर भी ठीक है और ये वाला आंसर भी ठीक है। अगर आप ये कर लेते हो तो ये एक्स्ट्रा माना जाएगा, वैसे आंसर जो है वो ये वाला ही है। तो सिंपल are and T हम देखते हैं आर क्या क्या है, आर क्या है हमारे पास one two three four five and six.
आर लिखा। अब इंटरसेक्शन जो है ना, इंटरसेक्शन यूनियन, ये एक ये ऑपरेटर्स होते हैं। इसका आपने सेट ढूंढने नहीं लग जाना कि इसका सेट कहाँ है, ये एक जो है वो ऑपरेटर है। तो इंटरसेक्शन मैंने सेंटर में लिख दिया। फिर टी है तो टी क्या है, one three five and seven. जैसे मैंने आपको बताया कि इंटरसेक्शन में जो दोनों सेट में सेम वैल्यू आती है वो होता है इंटरसेक्शन। तो हम देख लेते हैं यहाँ पे कौन कौन सी चीज़ें सेम है। यूनियन और इंटरसेक्शन में डिफरेंस आपको करना आना चाहिए, ठीक है, ये बेसिक चीज़ें हैं। ये है वन, दूसरे में वन मौजूद है, यस, तो ये वन आ गया। टू फर्स्ट में है, सेकंड में नहीं है। थ्री फर्स्ट में है, सेकंड में है, यानी कि दोनों में है। तो थ्री जो है वो लिखना आपने एक दफ़ा ही है, दोनों में सेम है, दो दो दफ़ा है, लेकिन लिखेंगे आप एक दफ़ा। थ्री भी हो गया। फोर जो है, फोर इसमें है लेकिन सेकंड वाले में नहीं है। फाइव है फर्स्ट में तो सेकंड में भी है, तो सिंपल हम फाइव लिख लेते हैं। अब सिक्स की बात करते हैं तो सिक्स फर्स्ट में है लेकिन सेकंड में नहीं है, सेवन सेकंड में है लेकिन फर्स्ट में नहीं है। बाकी इतनी हमारी तीन वैल्यूज ही हैं जो इंटरसेक्शन में आ जाती हैं आर और टी के। इसका सेकंड पार्ट है एस इंटरसेक्शन आर, यानी कि एस और आर का इंटरसेक्शन करना। एस का सेट हमारे पास है zero three six nine, R का सेट हमारे पास है one two three four five six. तो मैं यहाँ पे दोनों लिख लेती हूँ। एस सबसे पहले एस है तो एस ही लिखेंगे आप, ठीक है। आपने ये नहीं करना कि अगर एस पहले है तो आप आर लिख दें, नहीं, आपने पहले एस ही लिखना है। तो एस में क्या है, zero three six nine, centre में इंटरसेक्शन है तो यहाँ पे भी इंटरसेक्शन लगाना है, कोई कोमा लगाने की जरूरत नहीं है आपको, सिंपल आपने sets ही लिख देने हैं और इंटरसेक्शन सेंटर में लिखना है। आर क्या है, one two three four five six, जो कॉमन है दोनों में हम वो लिखेंगे। जीरो फर्स्ट में है, सेकंड में नहीं है, इसको स्किप कर देंगे। थ्री फर्स्ट में है, सेकंड में है, यस दोनों में है, तो इसको हम एक दफ़ा लिखेंगे। सिक्स फर्स्ट में है, सेकंड में है, यस दोनों में है, तो इसको भी हम एक दफ़ा लिखेंगे। नाइन फर्स्ट में है, सेकंड में नहीं है, बाकी सेकंड की वैल्यू ना फर्स्ट में है, यानी कि सिर्फ दो नंबर्स ही मैच हो रहे हैं। तो ये हमारे पास जो है वो एस इंटरसेक्शन आर का आंसर आ गया। अच्छा जी, जो इसका थर्ड पार्ट है टी इंटरसेक्शन एस, तो मैंने सारा डाटा लिख लिया, यानी कि दोनों sets लिख लिए हैं। तो अब हमने फाइंड करना है टी इंटरसेक्शन एस। टी की जगह सबसे पहले टी है तो टी की वैल्यू लिखेंगे one three five seven, intersection centre में, सेंटर में इंटरसेक्शन लिखेंगे। एस का क्या है, जीरो थ्री सिक्स नाइन। अब इन दोनों में जो कॉमन है हम वो लिखेंगे। वन फर्स्ट में है, सेकंड में नहीं है, स्किप कर देंगे। थ्री फर्स्ट में है, सेकंड में है, यस, तो थ्री को हम एक दफ़ा लिखेंगे। फाइव फर्स्ट में है, सेकंड में है, नहीं, यानी कि फाइव फर्स्ट में है, सेकंड में नहीं है। सेवन फर्स्ट में है, सेकंड में नहीं है। सिक्स जो है वो सेकंड में है, फर्स्ट में नहीं है। नाइन सेकंड में है, फर्स्ट में नहीं है। तो थ्री ही ऐसा नंबर है जो टी और एस का इंटरसेक्शन है, ठीक है, बाकी और कोई भी चीज़ सेम नहीं है।